हेलो स्टूडेंट, आपके परीक्षा को ध्यान में रखते हुए सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत छोटे-छोटे पार्ट में करके सभी टॉपिक को क्लियर किया जाएगा। देखिए, सबसे पहला जो टॉपिक हम पढ़ेंगे एक से दो मिनट में, तो सबसे पहले हम लोग Vishva itihaas के अंतर्गत पढ़ेंगे पुनर्जागरण। तो सबसे पहले चलिए देखते हैं कि आखिर ये पुनर्जागरण है क्या। पुनर्जागरण फ्रांसीसी भाषा का एक शब्द है जिसका अर्थ होता है फिर से जगना। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि पुनर्जागरण का प्रारंभ कहाँ से हुआ, तो पुनर्जागरण का प्रारंभ इटली से हुआ है। और इटली कहाँ, तो यूरोप महाद्वीप के अंदर है और ये इटली के फ्लोरेंस नगर से इसकी शुरुआत माना जाता है। वह एक बौद्धिक आंदोलन था। देखिए, जो पुनर्जागरण था यह एक बौद्धिक आंदोलन था, यानी विचारों में परिवर्तन की बात हुई थी। पुनर्जागरण के दौरान सबसे ज़्यादा जो विकास हुआ है तो हुआ था आर्ट का, यानी कला के क्षेत्र में सर्वाधिक विकास हुआ था। जैसे आप लोगों ने मोनालिसा का चित्र देखा होगा, जिन्हें लियोनार्डो दा विंची ने बनाया था। ये प्रसिद्ध चित्रकार थे लियोनार्डो दा विंची। इटली के महान कवि दांते को ही पुनर्जागरण का अग्रदूत भी माना जाता है। तो अगर आप क्वेश्चन बनता है कि पुनर्जागरण के अग्रदूत किसे माना जाता है, तो आप लोग दांते का नाम याद रखिएगा, यानी दांते एक कवि थे। आधुनिक विश्व का प्रथम राजनीतिक चिंतक अगर पूछा जाए तो मैकियावेली को माना जाता है। ये भी आपको ध्यान में रख करके चलना है। इनका जन्म भी इटली में ही हुआ था और मैकियावेली की एक पुस्तक है दी प्रिंस। दी प्रिंस नामक पुस्तक इनकी प्रसिद्ध रचना है। इटली के निवासी पेट्रोक को मानवतावाद का संस्थापक माना जाता है। तो आपको ध्यान में रखना है कि पुनर्जागरण की बात पूछे कि पुनर्जागरण के अग्रदूत, तो दांते का नाम याद रखिएगा। राजनीतिक चिंतन की बात करें सर्वप्रथम तो मैकियावेली का नाम याद रखिएगा। दी प्रिंस पुस्तक की अगर बात करें तो भी मैकियावेली, मैकियावेली का नाम आप लोग याद रखिएगा। और मानवतावाद का संस्थापक अगर पूछा जाए तो पेट्रोक का नाम आप याद रखकर चलिएगा। मानवतावाद पुनर्जागरण की सबसे प्रमुख विशेषता थी और इसी के साथ ही धर्म सुधार आंदोलन भी शुरू हो गया था। यानी यूरोप में धर्म सुधार आंदोलन का अगर डेट पूछे, सन पूछे, तो आप 1517 में लगा सकते हैं। और यह कहाँ से शुरू हुआ था, किस देश से, तो जर्मनी से शुरू हुआ था। मार्टिन लूथर किंग के नेतृत्व में यह आंदोलन प्रारंभ हुआ था। तो आज का ये टॉपिक यहीं समाप्त होता है। आपको जानकारी कैसा लगा है कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करके दोस्तों तक भी शेयर करते कर दीजिएगा। धन्यवाद।